Lalu Yadav दिल्ली में राहुल गांधी से मिलते हैं, उनके साथ मटन खाते हैं और जब वापस पटना आते हैं तो सीधे वो नीतीश कुमार से मिलने पहुंच जाते हैं। शाम ढलते ही नीतीश कुमार से मिलने के लिए वो एक अणे मार्ग पर वो पहुंचते हैं और एक कमरे में बैठकर 45 मिनट तक नीतीश कुमार और Lalu Yadav की बातचीत हुई है। अब ये अपने आप में काफी खास बात है। ये बहुत विरले होता है जब Lalu Yadav खुद से नीतीश कुमार के आवास पे पहुंचे, Lalu Yadav खुद नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे और उन दोनों में जो 45 मिनट की बातचीत हुई है, ऐसा चर्चा होनी शुरू हो गई है। ऐसा कहा जा रहा है कि ये बहुत कुछ ये तय करने वाला है कि मुंबई में जो तीसरा विपक्षी एकता का जो मीटिंग होने वाली है, इसमें क्या कुछ करना है, इसी का प्लान बनाने नीतीश कुमार और Lalu Yadav एक साथ बैठे थे। इसके अलावा अब जो बिहार में मंत्रिमंडल में जो विस्तार का काम रुका हुआ था, जो भी अड़चने आ रही थी, वो सारा चीज अब साफ हो गया है। राहुल गांधी से मिलकर वहां पे Lalu Yadav सारा प्लानिंग करते हैं और सीधे आकर उसको डिस्कस करने के लिए वो पहुंच जाते हैं नीतीश कुमार के पास। और जो मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर जो कांग्रेस के नामों पर जो दिक्कत थी और आरजेडी में जो मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले लोग तो उसमें जो दिक्कत थी, इसी के निपटारे के लिए Lalu Yadav खुद नीतीश कुमार के पास पहुंचे हैं और 45 मिनट तक कमरे में उन दोनों के बीच में बातचीत हुई है, सारा डील हुआ है। अब क्या कुछ कहा जा रहा है, क्या कुछ बातें इन दोनों के बीच में हुई है, सारी चीजें विस्तार से वीडियो में आगे बताएंगे। बताएंगे कि कौन-कौन मंत्री का नाम कांग्रेस की तरफ से चार नाम गए हैं और उन्हीं को नीतीश कुमार अब फाइनल करेंगे। सब कुछ विस्तार से वीडियो में आगे बताएंगे, पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। Lalu Yadav जब दिल्ली में होते हैं, उनसे राहुल गांधी खुद आकर मिलते हैं, दोनों के बीच मटन पार्टी होती है और तमाम तरीके के बातों पर चर्चा होती है। वहीं से खबर आता है कि नीतीश कुमार को जो संयोजक बनाने में जो इंडिया गठबंधन बना है I N D I A, इस गठबंधन में जो कोऑर्डिनेटर का पद था, इसमें नीतीश कुमार के सामने जो रुकावटें आ रही थी, Lalu Yadav ने उसको क्लियर कर दिया है। वो राहुल गांधी से मिलते हैं और उनसे बातचीत करते हैं कि नीतीश कुमार को समन्वयक बनाया जाए। अब इसमें Lalu Yadav ने एक अपनी प्लानिंग की है, उन्होंने दो पद बना दिए। पहले था कि जो कोऑर्डिनेटर होगा वही सब कुछ होगा, लेकिन लालू ने दो पद बनाने का सुझाव दिया कि एक अलग से अध्यक्ष पद बनाया जाए और इसमें कांग्रेस की भी भूमिका दी जाए, कांग्रेस अध्यक्ष पद पर काबिज हो जाए। और जो नीतीश कुमार जो आठ दस महीने से लगातार मेहनत करके उन्होंने जो एक गठबंधन का नींव रखा, नीतीश कुमार को कोऑर्डिनेटर पद बनाया जाए, उनको दिया जाए। और इसके बाद जब वहां से सारा चीज बातचीत होता है, उनको अंदरूनी जो आपस में प्लानिंग करनी थी वो सारा चीज करते हैं। और उसके बाद Lalu Yadav सीधे पटना पहुंचते हैं और पटना में जैसे ही शाम होता है Lalu Yadav सीधे पहुंच जाते हैं नीतीश कुमार के घर। अब ये बहुत रेयर चीज होता है, अक्सर आप सुनते होंगे कि या तो तेजस्वी यादव नीतीश कुमार के पास मिलने पहुंचे हैं या नीतीश खुद पहुंच जाते हैं लालू के घर, लेकिन लालू इस बार खुद से पहुंचे हुए हैं। इस पिछली बार जब वो नीतीश कुमार की तबीयत खराब हुई थी तब वो उनसे मिलने पहुंचे थे, नहीं तो ऐसे वो नहीं जाते हैं। और तबीयत खराब के समय वो मुलाकात अनौपचारिक थी, औपचारिक कोई ऑफिशियल कुछ रणनीति के ऊपर बातचीत नहीं हो रही थी। लेकिन इस बार जो 45 मिनट बैठकर इन दोनों के बीच में बातचीत हुई है वो शुद्ध रूप से एकदम स्पष्ट तौर पर राजनीतिक चर्चा थी।
और जैसे ही दिल्ली से Lalu Yadav पहुंचे वो तुरंत वहां पे पहुंचे ताकि जो भी बातें इन दोनों के बीच में हुई ये काफ़ी ज़रूरी थी और जो इंडिया गठबंधन बना है उसके लिए और बिहार में जो मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है, इन दोनों चीज़ों के लिए दोनों की ये 45 मिनट की मुलाकात काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब ऐसी चर्चा आ रही है, ऐसी जानकारी मिल रही है कि कांग्रेस की तरफ से चार जो मंत्रियों के नाम, जिनको मंत्री बनाना है, चार नाम सुझाए गए हैं और इसमें महाराजगंज के विधायक विजय शंकर दुबे का नाम है। इसके अलावा औरंगाबाद के विधायक आनंद शंकर का भी इसमें नाम है और मुजफ्फरपुर से विधायक जो तीसरे नाम है वो विजेंद्र चौधरी हैं और चौथा नाम एमएलसी मदन मोहन झा का दिया गया है। अब राहुल गांधी से बातचीत करके और कांग्रेस का जो यहाँ पे कमेटी है, कांग्रेस यहाँ की जो बिहार कमेटी है ये तय नहीं कर पा रही थी कि चारों में से कौन दो नाम फाइनल किया जाए, तो इसलिए लालू Lalu Yadav ने वहाँ पे राहुल गांधी से बातचीत की दिल्ली में और ये चार नाम अब नीतीश कुमार के सामने वो रखेंगे और नीतीश से बातचीत करके आपसी सहमति से इसमें दो नाम जो नीतीश कुमार को पसंद होंगे, Lalu Yadav को पसंद होंगे, इसमें से दो नाम चुने जाएंगे। इसके अलावा जो आरजेडी में सबसे बड़ा द्वंद्व चल रहा था कि किसको मंत्री बनाया जाए, जो मंत्री आरजेडी बनाना चाहती थी उस पर नीतीश कुमार राजी नहीं हो रहे थे। इन दोनों में दो बड़े नाम थे, एक तो सुधाकर सिंह जो जगदानंद सिंह के पुत्र है, आरजेडी में कितना बड़ा नाम है ये आप खुद जानते हैं। इसके अलावा कार्तिकेय सिंह जो अनंत सिंह के दाहिने हाथ है और इन दोनों नामों से नीतीश कुमार को काफ़ी नाराजगी थी, वो नहीं चाहते थे कि ऐसा हो। इस पर भी Lalu Yadav ने बातचीत की है कि इसमें क्या करना चाहिए और इन दोनों को अगर नहीं बनाना है तो विकल्प के रूप में नीतीश कुमार क्या चाहते हैं, ये सारा चीज़ नीतीश से Lalu Yadav ने पूछा है। और अब जब जितना जल्दी हो सके कभी भी मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर खबर आ सकती है और ये तय हो जाएगा कि कौन मंत्री बनेगा। और मुंबई के बैठक में हो सकता है कि नीतीश कुमार को कोऑर्डिनेटर का पद अब दे दिया जाए, क्योंकि Lalu Yadav ने सारा डील फाइनल कर दिया है। बाकी आप लोग इसके बारे में क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया बता सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।